अमेरिका में तबाही मचाने के बाद इस देश में मिला कोरोना का सबसे खतरनाक वेरिएंट, जाने कितना है ये डेंजरस। साउथ अफ्रीका में कोविड 19 का सबसे खतरनाक वेरिएंट मिला है। कोरोना के इस वेरिएंट का नाम X B B point one point five Kraken variant है। ये तेजी से फैलने वाला वेरिएंट है। इस वेरिएंट के पहले मामले की पुष्टि के बाद से स्टेलनबॉश यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स कोरोना के संदिग्ध मरीजों के जीनोम सीक्वेंसिंग में जुट गए हैं। स्टेलनबॉश यूनिवर्सिटी में centre for epidemic response and innovation के डायरेक्टर के पद पर काम करने वाले तुलियो डी ओलिवेरा के मुताबिक कोविड का ये स्ट्रेन काफी खतरनाक और तेजी से फैलने वाला है। हालांकि साउथ अफ्रीका में इसका सिर्फ एक ही मरीज मिला है और इससे कोरोना के मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी नहीं हुई है। जानकारी के मुताबिक कोरोना का ये स्ट्रेन जापान और अमेरिका में भी कहर बरपा चुका है। अमेरिका में कोरोना के इस वेरिएंट की वजह से मरीजों की संख्या अचानक दोगुनी हो गई थी। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी कोरोना के X B B point one point five variant को सबसे खतरनाक और तेज संक्रमण वाला सब वेरिएंट बताया है। जानकारी के मुताबिक ये स्ट्रेन कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट का एक सब वेरिएंट है। इसे क्रेकेन नाम से पुकारा जा रहा है। समस्या यह है कि इसके लक्षणों और बाकी के वेरिएंट के लक्षणों में फर्क कर पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसके अंतर कोई रिपोर्ट मौजूद नहीं है। हालांकि इससे कोरोना के प्रोटोकॉल को फॉलो करके वैक्सीन से विकसित होने वाली प्रतिरक्षा प्रणाली से या पहले से मौजूद कोरोना के एंटीबॉडी से बचा जा सकता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक कोरोना का ये वेरिएंट दुनिया भर के 29 देशों तक पहुंच चुका है। अमेरिका में ये वेरिएंट तबाही का सबसे बड़ा कारण बताया जा रहा है। वहां इस वेरिएंट के मरीजों की संख्या कुल मामलों में इकचालीस परसेंट है। हालांकि चीन की सरकार ने स्पष्ट किया है कि ये वेरिएंट उनके यहां नहीं पहुंचा है, इससे कोई खतरा नहीं है। इस वेरिएंट को ब्रिटेन में भी पाया गया है।